लाल किले से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर भाषण दिया। दो में विकसित भारत इस थीम के साथ इस समारोह का आयोजन किया गया था। इसके लिए करीब 6000 खास मेहमानों को भी बुलाया गया था। नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi भी इस मौके पर लाल किले पहुँचे थे। इस बीच उनकी कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर चर्चा का विषय बन गई। लोग उनके बैठने की जगह को लेकर सवाल उठा रहे हैं। अब इस मामले को लेकर रक्षा मंत्रालय की भी प्रतिक्रिया आई है। नमस्कार, मैं शेख जोया, आप देख रहे हैं Thenagari News. सोशल मीडिया पर congress समर्थक इसको लेकर सवाल उठा रहे हैं। एक congress समर्थक ने वीडियो को पोस्ट किया और लिखा, Rahul Gandhi विपक्ष के नेता हैं जो 233 सांसदों का नेतृत्व कर रहे हैं और 24 करोड़ के करीब भारतीयों ने इनको वोट दिया है, लेकिन आज लाल किले पर उन्हें सबसे पीछे दूसरी पंक्ति में सीट दी गई। दरअसल Rahul Gandhi को ओलंपिक पदक जीतने वाले खिलाड़ियों के साथ पीछे से दूसरी लाइन में बिठाया गया था। सोशल मीडिया पर जब इस मामले को लेकर सवाल उठे तो रक्षा मंत्रालय ने अपनी प्रतिक्रिया दी। इस तरह के आयोजन में मेहमानों के बैठने की व्यवस्था का काम रक्षा मंत्रालय के जिम्मे होता है। एक मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रक्षा मंत्रालय के सूत्रों ने कहा कि प्रोटोकॉल के मुताबिक विपक्ष के नेता को आगे की लाइन में ही बिठाया जाता है, लेकिन इस बार आगे की लाइनों में ओलंपिक मेडल जीतने वाले खिलाड़ियों के बैठने का इंतजाम किया गया था, इसलिए Rahul Gandhi को पीछे बैठाना पड़ा। Rahul Gandhi भारतीय हॉकी टीम के फॉरवर्ड गुरजंत सिंह के बगल में बैठे थे। आगे की लाइनों में मनु भाकर और सरबजोत सिंह जैसे ओलंपिक पदक विजेता बैठे थे। ऐसे तमाम और खबरों के लिए देखते रहिए thenagari News. शुक्रिया।